हेलो गाइस, आप सभी साथियों का स्वागत है आपके अपनी यूट्यूब चैनल toppers hint पर। तो डेली की तरह हम लोग आज भी मॉर्निंग अपडेट ले आए हैं। जितनी भी इंपॉर्टेंट अपडेट आज के न्यूज़पेपर में है और आप सभी के काम की अपडेट है, वो सारी की सारी अपडेट हम लोग देखने वाले हैं। तो जो भी साथी चैनल पर नए हैं, पहले तो आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी जवाब दबा दें, जिससे आप सभी लोगों को सारी रियल और ऑथेंटिक अपडेट चैनल के माध्यम से मिलती रहे। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो को। तो आप यहां पर देख सकते हैं, सबसे पहले तो यहां पर बीएड एंट्रेंस एग्जाम को लेकर के जो है यहां पर चीजें हैं, b.ed counselling को लेकर चीजें हैं और बीएड एडमिशन को लेकर के यहां पर अपडेट निकल कर रही है। इसमें लिखा है कि b.ed counselling बाईस हजार छह सौ चौरासी विद्यार्थियों को सीटें अलॉट। आप सभी लोगों को हम बता दें कि अब की बार जो है छात्रों का डीएलएड से ही नहीं बीएड से भी जो है वो भंग हो चुका है, क्योंकि आप यहां पर देख सकते हैं b.ed counselling में मात्र पहले राउंड की काउंसलिंग जो समाप्त हो चुकी है, कल उसको लेकर के कॉलेज अलॉट कर दिया गया है, लेकिन मात्र बाईस हजार छह सौ चौरासी लोगों ने ही इसमें कॉलेज अलॉट कराया है। और आपको हम बता दें कि पचहत्तर हजार रैंक तक जो है फर्स्ट राउंड की काउंसलिंग होनी थी। इसका मतलब ये हुआ कि पचास हजार के आसपास लोगों ने काउंसलिंग में भाग ही नहीं लिया। इसका मतलब ये है कि अगर इसी हिसाब, हिसाब से चलता रहा तो अब की बार बीएड में भी सीटें फुल नहीं हो पाएंगी अगर यही चलता रहा। और इसका सबसे बड़ा रीजन है प्राथमिक शिक्षक भर्ती का ना आना, एक सबसे बड़ा रीजन है। कुछ लोग कहते हैं कि बीएड का केस चल रहा है इस वजह से बीएड वाले एडमिशन बीएड में नहीं ले रहे हैं, तो उसका सबसे बड़ा रीजन ये नहीं है। उसका सबसे बड़ा रीजन है प्राथमिक शिक्षक भर्ती का ना आना, क्योंकि अगर केवल प्राथमिक शिक्षक भर्ती के लिए ही छात्र एडमिशन ले रहे थे तो अभी एक महीने पहले डीएलएड में एडमिशन हुआ, डीएलएड में भी पचास हजार एडमिशन नहीं कंप्लीट हुआ है। तो कहने का मतलब है चाहे डीएलएड हो चाहे बीएड हो, प्राथमिक शिक्षक भर्ती नहीं आ रही, इसलिए छात्र जो इससे अब दूर भागना शुरू हो चुके हैं। यहां पर लिखा है, और फिलहाल आज से जो है दूसरे राउंड की काउंसलिंग भी शुरू हो जाएगी। आप लोग जो है जिन्होंने काउंसलिंग नहीं करवाया आज वो करवा सकते हैं। दो लाख रैंक तक जो भी छात्र हैं वो आज से जो है काउंसलिंग करवा सकते हैं। यहां पर अपडेट है कि रुहेलखंड विश्वविद्यालय ने इस b.ed counselling में शामिल हुए पच्चीस हजार आठ सौ बासठ में से बाईस हजार छह सौ चौरासी विद्यार्थियों को सीटों का अलॉटमेंट कर दिया गया है। इकतीस सौ अठहत्तर विद्यार्थियों को सीटों का आवंटन नहीं हो पाया है। राजकीय व अनुदानित महाविद्यालयों में छिहत्तर सौ इक्यावन सीटों में से उनहत्तर सौ सत्तावन सीटों का आवंटन हुआ है, जिसमें खुली श्रेणी की उनतालीस सौ बयालीस सीटें, अठारह सौ उनतालीस ओबीसी, ग्यारह सौ छियालीस एससी वर्ग व तीस सीटें एसटी वर्ग के विद्यार्थियों को दी गई हैं। ईडब्ल्यूएस श्रेणी की छह सौ चौबीस सीटें भर गई हैं। काउंसलिंग में शामिल हुए विद्यार्थियों को भरी गई सीटों के मुताबिक रैंक के आधार पर सीटें आवंटित की गई हैं। वहीं सोमवार से काउंसलिंग का दूसरा चरण शुरू होने जा रहा है। विश्वविद्यालय की ओर से बीएड की काउंसलिंग तीस सितंबर से शुरू की गई थी, जो आठ अक्टूबर तक चली। विद्यार्थियों ने अपने अभिलेख अपलोड करके अपने पसंद के कॉलेजों को सीटें लॉक की थी। नौ अक्टूबर को विश्वविद्यालय की टीम की ओर से सीटों का अलॉटमेंट हो चुका है। तो यहां पर आप देख सकते हैं, अब मेन चीज यह है कि जिनका भी रैंक यहां पर आप देख लीजिए, आज से पचहत्तर हजार एक रैंक से लेकर दो लाख तक जिनकी रैंक है वो आज से जो है काउंसलिंग में भाग ले सकते हैं। आप लोग जाकर आज से जो है काउंसलिंग करवा सकते हैं। फिलहाल यहां पर यही है कि बीएड से जो है मोह भंग अब शुरू होना शुरू हो चुका है। फिर चाहे वो बीएड हो चाहे डीएलएड हो, दोनों जगहों पर अब छात्र एडमिशन लेना नहीं चाह रहे हैं। तो फिलहाल यहां पर आप देख लीजिए, ये थी बीएड की अपडेट। आगे बढ़ते हैं।
अगली अपडेट तो आई है यूपी समेत जो है यहाँ पर 45 जिलों में जो है भारी बारिश का अलर्ट किया गया है और हादसों में 34 की मौत हो चुकी है और आज भी उम्मीद है कि बहुत जो है बारिश होगी। मौसम विभाग ने बताया कि आज बारिश जो है बहुत तेजी से होने वाली है, इसलिए बहुत जरूरी हो तभी आप घर से बाहर निकलें। और दूसरी चीज़ यहाँ पर बताई गई कि यहाँ पर 45 जिलों में जो है छुट्टी कर दी गई है। इन 45 जिलों का यहाँ पर नाम दिया गया जहाँ पर आज स्कूलें नहीं चलेंगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं, इनका स्क्रीनशॉट आप ले सकते हैं, ठीक है, इसमें से देख सकते हैं। तो कुल मिलाकर आज और कल दो दिन जो है भारी बारिश की जो है अलर्ट यहाँ पर मौसम विभाग ने कर दिया है। अगली अपडेट यहाँ पर UP triple S C PET को लेकर देख सकते हैं। अमिताभ अग्निहोत्री जी ने मांग किया है कि आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग के युवाओं को प्रतियोगी परीक्षा देने के लिए आने जाने का किराया जो है सरकार को देना चाहिए। जैसा कि आपने देखा था यूपी टेट की जब परीक्षा एक बार कैंसिल हो गई थी, यानी कि एग्जाम, अ, पे, पेपर लीक होने के कारण दोबारा जब परीक्षा करवाई गई थी तो सरकार ने फ्री बस सुविधा स्टार्ट करवाई थी कि जो भी लोग पेपर देने जा रहे हैं वो बिल्कुल फ्री बस सेवा का लाभ ले पाएंगे और अपने अपने सेंटर पर पहुंच पाएंगे। यहां पर मांग की गई कि ऐसा ही UP triple S C PET में भी किया जाए। यहां पर यानी परीक्षा के एक दिन पहले से लेकर परीक्षा के एक दिन बाद तक जो छात्र हैं जो कहीं भी परीक्षा देने जा रहे हैं उनको जो है फ्री बस सेवा का जो है लाभ दिया जाए। फिलहाल यहां पर बहुत सारे छात्र जो है कमेंट कर रहे हैं, ट्विटर के माध्यम से ट्वीट कर रहे हैं। उन्होंने ये कहा कि 40% से ज्यादा लोग जो है इस बार परीक्षा इसलिए छोड़ देंगे क्योंकि उनका सेंटर जो है बहुत ही खराब बना दिया गया है। यूपी ट्रिपल एस सी की मनमानी से परेशान लाखों छात्र छात्राएं दूर सेंटर होने के कारण लगभग 40% छात्र छात्राएं छोड़ सकती हैं। यूपी पीटी का एग्जाम 100 से 300 किलोमीटर दूर है कुछ छात्रों का सेंटर, ठीक है। तो कुल मिलाकर मैं आपको यहां पर बता दूं भाई, पेपर कोई मत छोड़ो। अगर आपने तैयारी किया है 2 महीने, 3 महीने, 4 महीने लगातार आपने तैयारी किया है तो मैं यही सजेशन दूंगा कि आप परीक्षा बिल्कुल ना छोड़ें, ठीक है, क्योंकि तैयारी की हो, सेंटर दूर होने की वजह से आप परीक्षा ना दें, ये जो है थोड़ा सा आप मैनेज कर लीजिए। जैसे होता क्या है, 2-3 लोग अगर एक साथ के हो, आप मिल जाओ ग्रुप में तो उनको कर लीजिए, एक कोई गाड़ी हायर कर लीजिए, आप आराम से बैठ के आप पेपर देने चले जाइए, ठीक है। थोड़ा सा इसमें क्या होगा कि आप सेफ भी रहेंगे, आपको बस नहीं ढूंढना, आपको ट्रेन नहीं ढूंढना, आप आराम से जाओगे। भाई अगर आपका सेंटर 100 से 150 किलोमीटर के आसपास है तब तो आप कोई गाड़ी हायर करके जा सकते हो, नहीं तो अगर ज़्यादा दूर सेंटर है तो आप लोग जिनको जाना था उन लोगों ने अभी ही अपना जो है रिजर्वेशन वगैरह ट्रेन का करा लिया होगा। भाई दूर सेंटर पर हम नहीं कहेंगे आप हायर गाड़ी से जाइए, ठीक है, लेकिन 100 से 150 किलोमीटर अगर है तो आप कोई गाड़ी हायर कर सकते हो और 2-3 लोग मिलकर आप जा सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत की बात नहीं है। चलिए आगे की बात करते हैं हेड कांस्टेबल भर्ती के लिए। और हाँ, पेट वाले छात्रों के लिए एक जरूरी सूचना मैं बता दूं आपको, अगर आप पेट की तैयारी कर रहे हो तो आप लोग डिस्क्रिप्शन बॉक्स में परीक्षा वीर चैनल की लिंक दी गई है, आप जाकर परीक्षा वीर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोपहर 1 बजे वहां पर करंट अफेयर्स की क्लास चलती है, शाम को 7 बजे जीके की क्लास चलती है, तो सभी लोग उस चैनल को सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, कमेंट बॉक्स में भी लिंक है, आप जाकर सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए अगली अपडेट है हेड कांस्टेबल भर्ती के लिए आज से परीक्षा स्टार्ट हो। छह लाख सैंतालीस हजार आठ सौ बयासी जो छात्र हैं वो रजिस्ट्रेशन करा चुके हैं। और यहां पर बताया गया है कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी की ओर से दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 2022 के तहत 835 पदों पर भर्ती की जाएगी। इसके लिए सोमवार 10 अक्टूबर से ऑनलाइन मोड में परीक्षा शुरू होने जा रही है। परीक्षा जो है 20 अक्टूबर तक चलेगी। तो जिन लोगों का पेपर है वो अपना आराम से जाएं, ऑल the best है, आज से आपकी परीक्षा स्टार्ट हो रही है, ठीक है। चलिए।
एक अपडेट और है कॉर्नर में, असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू 12 तारीख से है। चिकित्सा शिक्षा विभाग में असिस्टेंट प्रोफेसर के पदों पर भर्ती के लिए इंटरव्यू 12, 13 और 14 अक्टूबर को जो है जारी किया, सॉरी मतलब किया जाएगा, आयोजित किया जाएगा। Assistant professor obs and gynae के तीन पदों पर जो है एपिडेमोलॉजिस्ट कम असिस्टेंट प्रोफेसर पद का इंटरव्यू 12 अक्टूबर से स्टार्ट हो रहा है। तो जिन लोगों का परीक्षा है उन लोगों को भी ऑल द बेस्ट है। चलिए अगली अपडेट यहां पर आप देख सकते हैं, कॉलेज आवंटन के लिए आज से विकल्प भरे जाएंगे चयनित शिक्षक। राजकीय इंटर कॉलेजों के लिए चयनित प्रवक्ता और सहायक अध्यापकों से कॉलेज आवंटन के लिए 10 से 20 अक्टूबर तक विकल्प लिए जाएंगे। इसके लिए माध्यमिक शिक्षा निदेशालय के पोर्टल यहां पर आप देख सकते हैं, इनको उन्होंने पोर्टल दे दिया है और लॉगिन करके आप जो है जो भी जीआईसी के तेरह सौ पंचानवे शिक्षक हैं मिल जाएंगे। इसमें बारह सौ तिहत्तर प्रवक्ता व एक सौ तेईस सहायक अध्यापक विकल्प भर जाएंगे। तो आप लोग अपने कॉलेज अलॉटमेंट को लेकर के आज जो है आप भर सकते हैं इस चीज को, यहां पर आप देख सकते हैं। ठीक है, चलिए अगली अपडेट है, ये एक बड़ी अपडेट है। बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस जो प्रशिक्षु हैं उनकी जो शुल्क वापसी है उसको लेकर के काम किया जा रहा है। डायट से जो है यहाँ पर बात की जा रही है। शिक्षक भर्ती के अभ्यर्थियों की शुल्क वापसी के लिए बेसिक शिक्षा परिषद सचिव प्रताप सिंह बघेल ने ग्यारह जिलों के डायट प्राचार्यों एवं बेसिक शिक्षा अधिकारियों को पत्र जारी कर आवश्यक सूचना मांगी है। परिषदीय स्कूलों में एकेडमिक मेरिट के आधार पर बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस प्रशिक्षु शिक्षक भर्ती के लिए पांच दिसंबर दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बारह को जारी विज्ञापन किया था। तेरह नवंबर 2011 को आयोजित टीटी में धांधली के आरोप लगने के बाद मार्च 2022 में सत्ता में आई सपा सरकार ने टीटी मेरिट की जगह एकेडमिक रिकॉर्ड पर भर्ती का निर्णय लिया था। अभ्यर्थियों में से प्रत्येक जिले के लिए पाँच पाँच सौ रुपये फीस ली गई थी। तो यहाँ पर यह बताया गया कि जितने लोगों से पाँच पाँच सौ रुपये फीस ली गई थी उनकी जो शुल्क वापसी है वो की जाएगी और उसको लेकर के डायट प्राचार्यों से जो है सूचना मांगी गई है। तो फिलहाल आज के लिए इतनी सारी अपडेट थी। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को जरूर लाइक करें। चैनल पर अगर आप नए हैं तो ऐसी ही ऑथेंटिक अपडेट के लिए आप इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। और साथ ही साथ upsssc की PET की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप जाकर के उसको जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको upsssc pet की तैयारी अच्छे तरीके से हो सके। तो समय ज्यादा नहीं बचा इसलिए उसको सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए खुश रहिए, मस्त रहिए। जय हिंद, जय भारत।